Welcome back. इस वीडियो में हम लोग p-block के क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं। तो बेसिकली p-block दो सेट में जाएगा। तो ये पहला है जिसमें कि हम लोग ग्रुप 15, ग्रुप 16, ग्रुप 17 और ग्रुप 18 को कवर कर रहे हैं प्रायोरिटी बेसिस पे, ठीक है, क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, टोटल 21 क्वेश्चन है, तो ऑलमोस्ट हर पेपर में दो क्वेश्चन का एवरेज आ रहा है। ओके, तो, तो 2022 के आ, मतलब ट्वेल्थ वाला पोर्शन जो p-block का है 15 टू 18, उसके क्वेश्चंस को पहले पिक कर रहे हैं, फिर दूसरे में 13 टू 14 आएगा। तो let's start first question. Given below are the oxides Na2O, As2O3, N2O, NO and this. The number of amphoteric oxides are. एक बार मैं फिर से याद दिला देता हूँ, हर वीडियो में जब भी मिलता है तो मैं याद दिला देता हूँ भाई नॉन मेटल के सारे ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट कौन, तो N2O, NO and CO, याद रखना कभी नहीं भूलना, ये न्यूट्रल होते हैं। तो इसमें तो दो एग्जाम्पल मुझे ये न्यूट्रल वाले दिख रहे हैं, न्यूट्रल। उसके अलावा ये है नॉन मेटल का ऑक्साइड, तो मैंने बताया ना नॉन मेटल के सारे ऑक्साइड एसिडिक होंगे एक्सेप्ट दिस थ्री, तो ये न्यूट्रल हो गया। ये नॉन मेटल का ऑक्साइड है, सी एल नॉन मेटल है उसका ऑक्साइड है, तो ये हो गया एसिडिक। ये देखो ये है बेसिक, क्योंकि एस ब्लॉक का कोई भी एस ब्लॉक का अगर है ऑक्साइड, एस ब्लॉक का ऑक्साइड अगर है तो ये ऑलवेज बेसिक होगा, कोई एक्सेप्शन नहीं, सिर्फ इसमें एक एक्सेप्शन आता है BeO, ये एम्फोटेरिक हो जाता है। तो BeO एम्फोटेरिक है तो BeO का भाई Al2O3 भी एम्फोटेरिक है। खैर यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है। अब बच गया ये, यही एम्फोटेरिक है। और Periodic properties में मैंने बताया भी था आपको मेटलॉइड्स के बारे में, ठीक है। तो एनीवे एम्फोटेरिक के बारे में पता चल गया, इसमें जो गिवन है उसमें से सिर्फ इकलौता यही एम्फोटेरिक है As2O3, तो इसीलिए इसका आंसर 1 होगा, इसलिए बी ऑप्शन पे आप टिक कर दो। हेडिंग फॉर द नेक्स्ट। अब ये देखो, identify the correct statement about B2H6, ठीक है, ऑफ दोज गिवन बिलो। तो एक काम करते हैं हम लोग B2H6 की पूरी Chemistry ही कर लेते हैं। तो एक बार मैं आपको लेके चलता हूँ, ये आ गया B2H6 की Chemistry. तो देखो इसका प्रिपरेशन सबसे पहले कैसे प्रिपरेशन होगा इसका। तो प्रिपरेशन के लिए आप BCl3 ले लो या BF3 ले लो, बात बराबर है। इसको भर भर के हाइड्रोजन सप्लाई करो। तो हाइड्रोजन सप्लाई यानी रिड्यूसिंग एजेंट जिसको कहते हैं। एक तो डायरेक्ट आप इसमें H2 ले सकते हो, हाइड्रोजन ले सकते हो, या कोई reducing agent like LiAlH4 ले सकते हो, LiH ले सकते हो। ये सब हाइड्रोजन के सप्लायर हैं, भर भर के हाइड्रोजन देंगे। तो इनके साथ जब हाइड्रोजन के सोर्स से इसको ट्रीट करोगे तो ये अपने आप B2H6 पे एक्चुअली बनता BH3 है, BH3 बनता है, लेकिन ये BH3 डाइमराइज होगा, ठीक है, उसका भी अभी मैं रीज़न बताऊंगा। तो इसीलिए जब डाइमराइज यानी दो मॉलिक्यूल लोगे तो ये B2H6 हो जाएगा।
ठीक है, तो ये सब एच टू से रिएक्ट करके बी टू एच सिक्स बना दिया, ठीक है, और ये जो सी एल है एच के साथ एच सी एल में कन्वर्ट हो गया। Similarly L I L H four ले रहे हो तो ये जो एच है इसको बी टू एच सिक्स में बना दिया और जो सी एल यहाँ से निकला हुआ है लिथियम और एल्यूमिनियम के साथ जुड़ गया। एल आई एच ले रहे हो तो सेम चीज़ हो रहा है यहाँ पे भी, एच भर भर के भर भर के इसमें एच लगा दिया हमने और एल आई सी एल बन गया। यही अगर बी एफ थ्री लोगे तो इन सब जगह पे F F F F present होगा। तो रिड्यूसिंग एजेंट से। दूसरा ये रिएजेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखने का तरीका बताता हूँ। बेसिकली इसको आप दिमाग में सोचो, ये एन ए एच है एंड बी एच थ्री है, तो एक्चुअल में N A B H four ये होता है, N A H and B H three यही क्लब होकर बी एच फोर होता है और एन ए लगा रहता है। और जो आई टू है ये इस एन ए एच के लालच में आता है, इन दोनों का रिएक्शन होता है और ये बनता है N A I plus H two. B H three तो बेचारा ऐसे ही रह जाता है। यही जो बी एच थ्री है सिंस ये डाइमर में एग्जिस्ट करता है तो इसको बी टू एच सिक्स लिख देते हैं। तो मैंने यहाँ पे बी एच थ्री लिखा है, ठीक है, बेसिकली, और नीचे डाइमर लिख दिया है, तो मतलब क्या, ये बी टू एच सिक्स है, ठीक है। तो ये इसका प्रिपरेशन हो गया। प्रॉपर्टीज़ में आते हैं तो देखो मैंने जैसा बताया अभी कि जो बोरोन है बी एच थ्री, बोरोन के आउटर मोस्ट में थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। तो दो तो नॉर्मल बॉन्ड, एक बॉन्ड को मैं ऐसे बना रहा हूँ, सारे ऐसे ही बॉन्ड हैं, लेकिन एक को मुझे बनाने की ज़रूरत है। ये बी एच थ्री है, इसका एक ऑर्बिटल अभी भी खाली है, जिसके कारण ये लुईस एसिड होता है। तो कोई पूछे कि क्या ये लुईस एसिड है, तो ये ये देखो ये स्ट्रक्चर है, इसके कारण ये लुईस एसिड है। अब इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तो ये अपने दूसरे मॉलिक्यूल से कहता है, रिक्वेस्ट करता है कि भाई एक काम करो, मेरा ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, तुम भी परेशान हो। तो कहता है हाँ भाई मैं भी परेशान हूँ। तो दोनों आपस में पास में आते हैं, एक और और एक और को इसने कन्विंस कर लिया, ठीक है। वो भी कहता है, वो उसी का रेप्लिका, ये रहा एच और ये एच, दोनों पास में आ गए, ठीक है ना। कह रहा है कि भाई मेरे को यहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे ना तो one two three four five six seven eight complete हो जाएगा। तो ये बोल रहा है एक काम करो ना, तुम आगे बढ़ के इसको शेयर कर लो। ये शेयर करता है, बदले में मैं तुम्हारे इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेता हूँ। तो ये मॉडल बना। अब इस मॉडल से हुआ क्या, ये जो टू इलेक्ट्रॉन्स बीच के दिख रहे हैं ना, इसको ये हाइड्रोजन भी शेयर कर रहा है, ये बोरोन भी शेयर कर रहा है और ये बोरोन भी शेयर कर रहा है। इसीलिए this is two electron three centre bond. Similarly यहाँ पे भी two electron three centre bond. ये इसकी खासियत होती है कि इसमें two electron three centre bond बनते हैं। अब कहानी है कितने, तो दो बनेंगे, एक दो, दो है two electron three centre bond, और बाकी चार जो है वो नॉर्मल बॉन्ड है। इसको कहते हैं two electron two centre bond. ये जो दो इलेक्ट्रॉन है सिर्फ हाइड्रोजन और बोरॉन दो एटम के बीच में शेयर्ड है। तो सारे normal bond two electron two two centre bond होते हैं, ये two electron three centre bond है। इसका स्ट्रक्चर भी पता होना चाहिए कैसा होता है, तो इस ये प्लेनर नहीं होता है। देखो इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर ऐसा होगा, बोरॉन बोरॉन, ये रहा एच, ये रहा एच, ये हॉरिजॉन्टल एच है, एच। बाकी जो ब्रिज्ड वाले हैं यानी two electron three centre bond वाले एच, ये इसके परपेंडिकुलर होता है यानी वर्टिकल हो गया। इसलिए कोई पूछे कि मैक्सिमम कितने एटम एक साथ एक प्लेन में हो सकते हैं, तो one two three four five six, सिर्फ सिक्स हो सकते हैं एक प्लेन में, बाकी जो दो होंगे उसके प्लेन से अलग होगा।
तो ये स्ट्रक्चर बेस्ड हो गया। उसके बाद इतने ही रिएक्शंस एन सी ई आर टी ने दिए हुए हैं, तो रिएक्शंस देख लो क्या है। बी टू एस सिक्स, इसको जला दो भाई, दुनिया में किसी चीज़ को जलाते हैं तो उसका ऑक्साइड बनता है, तो बी टू एस सिक्स को जलाओगे तो B two O three and H two बनेगा। बाकी इनके लिए मैं, मैं ट्रिक बताता हूँ कि बी टू एस सिक्स या इसको बी एच थ्री कह लो, इसमें boron plus three oxidation state में है और हाइड्रोजन माइनस वन में, इसलिए इसको कहते हैं बोरोन का हाइड्राइड, हाइड्राइड कहते हैं। बस ये इमेजिन करो एच टू ओ के साथ रिएक्शन हो जाएगा। आप कहोगे सर कैसे, मैं कहूँगा B H, B two S six है तो आप ऐसे लिख दो, ठीक है, और वाटर को H plus O H minus लिख दो। इसके बाद ये थ्री प्लस तीन ओ एच माइनस को ले लेगा, यानी बन गया H three B O three जो कि यहाँ लिखा हुआ है, और ये एच माइनस एच प्लस को लेके बना देगा एच टू, ये रहा। आपको एच सी एल में भी मैं कहूँगा एग्जैक्ट यही कर देना है, तो एच सी एल में भी यही कहानी होगी, बस इसकी जगह C L, C L minus आ जाएगा, सी एल माइनस आ जाएगा, सी एल माइनस आ जाएगा, और ultimately H three B O three की जगह बी सी एल थ्री बनाएगा। तो यही बी सी एल थ्री है और बाकी ये तो एच टू ही बनाएगा, ठीक है। L I B H four ये भी आसान है। इसमें क्या होता है, ये क्यों बनता है एल आई एच के साथ, ठीक है, तो इसका एक सिंपल सा रीज़न है कि B H three Lewis acid है, तो यहाँ पे इसका दूसरा, आ, दूसरी तरीके से ही अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर पाता है, क्योंकि आयनिक बॉन्ड का तो कोई चक्कर है नहीं। तो बी एच थ्री और जो एल आई एच है, L I H is actually L I plus and H minus, तो ये क्या करता है, एच माइनस इसके साथ बॉन्ड बना देगा, तो जैसे ही इसके साथ बॉन्ड बनाएगा तो ये बन जाएगा बी एच फोर नेगेटिव, और इसी का काउंटर पार्ट है एल आई प्लस। तो यहाँ पे ये लुईस बेस की तरह इस लुईस एसिड को, क्योंकि बी एच थ्री अभी मैंने समझाया वैकेंट ऑर्बिटल होने की वजह से लुईस एसिड है, ये देखो ये लुईस एसिड है, तो ये इसको इलेक्ट्रॉन देके इसका ऑक्टेट कंप्लीट करता है, बी एच फोर माइनस बन गया कंप्लीट ऑक्टेट वाला, और एल आई प्लस इसके साथ अटैच हो गया, तो L I B H four बनता है। और ये रिएक्शन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा, अमोनिया के साथ। तो बी एच थ्री को जब अमोनिया के साथ बिना हीटिंग के ट्रीट करोगे तो ये अमोनिया का कॉम्प्लेक्स बना देगा B two S six dot two N H three. ये पूछा भी जाता है कि ये कॉम्प्लेक्स किस फॉर्म में होता है, तो ये एक्चुअल में B H two N H three whole two एक कॉम्प्लेक्स हुआ, और दूसरा होगा बी एच फोर, ये दूसरा कॉम्प्लेक्स, ऐसे ऐसे नॉन सिमेट्रिकली प्लेस्ड होते हैं, ठीक है, वो इस फॉर्म में होता है, तो कभी भी पूछ सकता है ये, ठीक है, दोनों अमोनिया एक ही कॉम्प्लेक्स का पार्ट होंगे, तो ये बनता है। और इसको हीट कर दोगे ना तो B three N three S six borazine बहुत इंपॉर्टेंट है, इनऑर्गेनिक बेंजीन कहते हैं। इसका स्ट्रक्चर देखोगे तो कुछ नहीं, बोरॉन नाइट्रोजन को ऑल्टरनेट बैठा दो, बोरॉन और फिर नाइट्रोजन ऑल्टरनेट बैठा दो, और नाइट्रोजन से बोरॉन की तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड दे दो, ये रहा, बाकी सभी पे एच लगा दो, यही है B three N three H six. तो इसका स्ट्रक्चर देखो, ये बेंजीन की तरह है, इसीलिए इसको कहते हैं इनऑर्गेनिक बेंजीन, क्योंकि कोई कार्बन नहीं है और ये बेंजीन है, तो दिस इज़ इनऑर्गेनिक बेंजीन। तो इतना Chemistry है बी टू एस सिक्स जो एन सी ई आर टी ने दिया हुआ है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं इसके बेसिस पे हमारा क्वेश्चन क्रैक होता है कि नहीं।
आते हैं, अब देखते हैं। In B two S six all B H bonds are equivalent, कहाँ से, मतलब ही नहीं बनता है। दो टू इलेक्ट्रॉन थ्री सेंटर बॉन्ड है, बाकी चार नॉर्मल हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो भाई जो एबनॉर्मल बॉन्ड है, जो two electron three centre bond है, वो कहाँ से नॉर्मल बॉन्ड की बराबरी करेगा, तो सारे इक्विवेलेंट नहीं है, ठीक है ना। फिर से एक बार जल्दी से मैं बना देता हूँ। बी, ये नॉर्मल बॉन्ड बोरॉन है, बोरॉन, ये नॉर्मल बॉन्ड, और ये रहा टू इलेक्ट्रॉन थ्री सेंटर वाला। तो ये दोनों आपस में आइडेंटिकल हैं, लेकिन ये इसके इक्विवेलेंट नहीं है। ये, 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 ये इक्विवेलेंट है, ये और ये इक्विवेलेंट है, लेकिन सारे इक्विवेलेंट नहीं है, इसीलिए गलत। अगला आते हैं, in B two S six there are four three centre two electron bond, मतलब ही नहीं बनता, यही दो है ना, सिर्फ दो हैं, तो ये भी गलत। B two S six is a Lewis acid, अभी मैंने बताया था। B two S six is another name of B H three and B H three has incomplete octet of boron. तो यही लुईस एसिड का डेफिनेशन होता है कि भाई किसी और स्पीशीज से जिसके पास लोन पेयर हो, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखे, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है तो धनाधन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, इसलिए it is a Lewis acid, yes it is correct. B two S six can be synthesize from B F three and N A B H four. क्या बी टू एस सिक्स, अभी मैंने बताया भर भर के रिड्यूसिंग एजेंट, ये कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट जो इसको हाइड्रोजन भर भर के सप्लाई कर दे उससे ये बन जाएगा, ठीक है। तो दिस इज़ ऑल्सो करेक्ट। थोड़ा सा इसको आ, मतलब वहाँ पे आप मेंशन कर लेना, मुझे लगता है कि ये होगा, एक बार देख लेते हैं इसको। B two S six is are planar molecule, भाई ये कहाँ से प्लेनर है, अभी मैंने बताया कि दो एटम आउट ऑफ प्लेन जा रहे हैं, तो C and D, yes this is correct. Actual में मैंने अपने लिस्ट में L I A L H four लिखा हुआ है, तो उसकी जगह आप N A B H four, कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट हो सकता है। मैंने लिखा था L I H, L I A L H four और एच टू, बताया था ना बी सी एल थ्री, इसको कर सकते हो, तो वहाँ पे एक N A B H four भी आप मेंशन कर लेना। यही तो होता है प्रैक्टिस से एडिशनल चीज़ें पता चलती हैं। चलो आ जाओ next, heading for the next. कह रहा है which, which one of the following elemental form is not present in enamel of the teeth. देखो जो इनेमल्स होते हैं ना हमारे टिथ के, वो होते हैं एपेटाइट फैमिली, एपेटाइट फैमिली। और जो भी एपेटाइट फैमिली होता है, ठीक है, वो फॉस्फोरस का ओर होता है, it is the ore of phosphorus. तो पहले इसे जान पहचान कराता हूँ मैं। ये देखो ये आ गया, जहाँ ग्रुप 15 का इंट्रोडक्शन है वहीं पे सबसे पहले एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, एनसीईआरटी बेस्ड ये सारी चीज़ें। तो क्या दिया है मैं बता रहा हूँ कि अकरेंस कैसे है। तो एयर में नाइट्रोजन का अकरेंस है सबसे ज़्यादा, नाइट्रोजन 78% होता है और ऑक्सीजन 21%। दूसरा नाइट्रोजन का जो अदर सोर्स है अर्थ क्रस्ट में वो है N A N O three, Chile saltpetre. एकदम याद रखना, ये सब बहुत बार पूछा गया मेंस में, ठीक है। दूसरा के एन ओ थ्री है, इसको कहते हैं इंडियन सॉल्ट पीटर, ठीक है। तो ये याद रखना है, Indian saltpetre, Chile saltpetre, okay. अब आगे बढ़ते हैं। आइए मैं ऐसे कहता हूँ कि सी और इसमें बहुत कन्फ्यूज़न रहती है स्टूडेंट को, सर चिली और इंडियन में दिक्कत है, तो मैं कह रहा हूँ अल्फ़ाबेटिकली देख लो।
ठीक है, यहाँ पे ए है स्मॉल ए, ठीक है, तो ये अल्फ़ाबेटिकली पहले आएगा, इसको इग्नोर करो ना, ए पहले आता है इसीलिए ये सी के साथ जाएगा। इसमें के पहला है, ठीक है, कोई ए वगैरह नहीं है तो ये आई के साथ जाएगा, ऐसे याद रख लो अपना, या अपना तरीका बना सकते हो। ये रहा एपेटाइट फैमिली जिसके लिए मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, calcium phosphate and C X two, where X can be hydroxide और एफ, ठीक है, यहाँ पे सी एल भी हो सकता है, ये क्लोरो एपेटाइट भी, ठीक है, एन सी ई आर टी ने मेंशन नहीं किया तो इसलिए मैंने भी नहीं लिखा। तो ये ओ एच होता है, तो जो हमारा इनेमल होता है ना, एक्स को ओ एच लिख दो, हाइड्रोक्सी एपेटाइट होता है, हाइड्रोक्सी एपेटाइट, यहाँ पे ओ एच होता है होल टू, ये हमारा इनेमल होता है। लेकिन हम आ, क्या होता है, नेचर ने ऐसा बना रखा है, जैसे आप टूथपेस्ट में फ्लोराइड मिलाया जाता है, ठीक है, इन्वायरमेंटल का ये क्वेश्चन भी होता है, फ्लोराइड मिलाया जाता है, क्यों? क्योंकि वो हाइड्रोक्सी एपेटाइट को फ्लोरो एपेटाइट में कन्वर्ट कर देता है, यहाँ पे एफ आ जाएगा ओ एच की जगह, इससे हमारा जो इनेमल होता है वो हार्ड हो जाता है। अदरवाइज़ यहाँ पे ओ एच रहेगा ना, जो बॉन्ड के टाइम पे होता है ओ एच, तो वो बहुत सॉफ्ट होता है, तो क्रैक होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो इसीलिए टूथपेस्ट में भी मिलाया जाता है और हमारे डाइट के थ्रू भी जो तीत होती है धीरे धीरे, ठीक है, फ्लोरीन यहाँ पे लग जाता है ओ एच को हटा के, यहाँ से एक्स जो ओ एच था वो हट के एफ लग जाता है और फ्लोरोएपेटाइट बन जाता है। तो इसीलिए इसमें कैल्शियम होगा, फॉस्फेट होगा, फ्लोरीन होगा, इतनी चीज़ें होंगी। अब आते हैं, अब देखते हैं, तो फॉस्फेट है, तो फॉस्फेट में आपको पता है ना P O four three negative, इसमें फॉस्फोरस प्लस फाइव में है, तो ये तो हो ही गया। फ्लोराइड मैंने दिखाई दिया, कैल्शियम भी दिखा दिया, तो इसका मतलब सिर्फ यही जो है वो नहीं है, नॉट पूछा है, तो बी आ जाएगा, फॉस्फोरस प्लस थ्री में नहीं है। Now heading for the next, कह रहा है fourth question, P C L five as is well known but N C L five is not. ये तो कोई भी बता देगा कि नाइट पी सी एल फाइव होने के लिए इसकी हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री डी होनी चाहिए, तो एस पी थ्री डी होने के लिए डी ऑर्बिटल तो होना चाहिए ना, तभी तो अपने ऑक्टेट को एक्सपेंड कर पाएगा। तो नाइट्रोजन डजेंट हैव, क्योंकि सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, तो इसका लास्ट ऑर्बिटल सेकंड ऑर्बिट है और सेकंड ऑर्बिट में कोई टू डी नहीं होता है। यही रीज़न है कि नाइट्रोजन शो नहीं कर पाएगा N C L five, maximum N C L three, तीन बॉन्ड बनाएगा जहाँ पे एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है एक लोन पेयर को इंक्लूड करके, तो सिर्फ एस और पी है। तो इसका अब रीज़न देखते हैं, यही आ गया, nitrogen doesn't have d orbital in its valence shell, तो B option is correct. Okay, now next, अब ये कह रहा है consider the following reaction, P C L five plus H two O A plus H C L और फिर A plus H two O B plus H C L. तो कहने का मतलब इस ए की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, मिला जुला के क्या है ना, आप इसको ऐड कर दो तो ये पूरी तरह से एक्चुअल में क्या है, पहले स्टेप में इसने एक सी एल की हाइड्रोलाइज किया, ऐसे होता है, सॉरी पी ओ है, पी के साथ तीन सी एल लगे हुए हैं। हाइड्रोलाइसिस कैसे होती है, यहाँ से कटेगा क्योंकि इसके ऊपर डेल क्लोरीन और फॉस्फोरस में क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो डेल्टा माइनस इसके ऊपर डेल्टा प्लस, तो पानी का H प्लस जो होगा इसके साथ इंटरैक्ट करेगा और ओ एच इसके साथ इंटरैक्ट करेगा, यही होगा ना। तो इसको काटो, एच सी एल बाहर निकाल दो और पी के साथ एक ओ एच आया, ऐसे यहाँ से काटोगे तो दूसरा ओ एच आएगा, यहाँ से काटोगे तो तीसरा ओ एच आएगा। इसका मतलब पहले स्टेप में इसने आइदर एक या दो को ही किया, पूरे को नहीं किया, तभी तो यहाँ पे दूसरे स्टेप में भी हाइड्रोलाइसिस करने पे एक एच सी एल निकल रहा है। तो यही है। तो मतलब मिला जुला के मैं ये कह रहा हूँ कि ये पार्शियल हाइड्रोलाइसिस यहाँ पे हुआ और इसके बाद यहाँ पे कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस हुआ। तो मिला जुला के हमें बी के बारे में पूछा है यहाँ पे, तो बी इज़ कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस। तो जब कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करोगे तो इसका मतलब यहाँ पे भी आपने वाटर लगा दिया और यहाँ पे भी वाटर लगा दिया। तो ये जो बीच में बना पी के साथ, देख लो ये रहा, यहाँ पे ये थोड़ा सा दूर मैंने लिखा था, ठीक है ना। तो तीन ओ एच लग गए, यानी ये बीच वाला पार्ट हो गया S three P O three और साथ में निकला एच सी एल तीन तीन। तो पूछा है कि the number of ionizable proton in the product B is, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, तीन फॉस्फोरस के एसिड्स हैं जिसके बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। एक S three P O two, S three P O three मेरे और भी वीडियोज़ में मिला होगा आपको, S three P O four, तीनों में पूछा जाता है कितने आयनाइजेबल प्रोटॉन्स हैं। तो इसका स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूँ, इसका स्ट्रक्चर दो एच को इसके साथ लगाओ, डबल बॉन्ड ओ और एक ओ एच लगा दो, ठीक है, हो गया S three P O two का स्ट्रक्चर। तो ये आयनाइजेबल नहीं है, जो हाइड्रोजन फॉस्फोरस से जुड़ गया वो आयनाइजेबल नहीं है। आयनाइजेबल सिर्फ वही होता है जो ऑक्सीजन से लगा हुआ है, यही एसिडिक है। तो दिस इज़ ओनली आयोनाइजेबल। तो इसमें आयनाइजेबल पूछा जाए तो सिर्फ एक एच आयनाइजेबल है। सिमिलरली इसका स्ट्रक्चर देखो, डबल बॉन्ड ओ, इसको एच एच लिखते हैं, यहाँ पे ओ एच लिखते हैं, यहाँ पे ओ एच। तो इसमें एक एच लगा रह गया फॉस्फोरस से, इसीलिए ये आयनाइजेबल नहीं है। इसमें दो आयनाइजेबल हाइड्रोजन होंगे और इसमें तो सारे के सारे आयनाइजेबल हो जाते हैं, ठीक है, ऑल आर आयनाइजेबल, ठीक है। तो अभी जो एसिड है वो S three P O three है, ये वाला है, तो इसमें दो हाइड्रोजन आयनाइजेबल है, तो इसीलिए इसका आंसर टू हो जाएगा। नाउ अब आते हैं सिक्स्थ पे। कह रहे थे कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शन। ये रिएक्शन कह रहे हैं, ये देख के ही पता चल गया एच टू ओ टू का मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। अगर आप मेरा हाइड्रोजन का वीडियो देखोगे तो उसमें मैंने एच टू ओ टू की पूरी प्रॉपर्टी, एक क्वेश्चन आया था उसमें डिटेल बता दिया है, तो उसमें यही था एच टू ओ टू का प्रिपरेशन मैं बता देता हूँ क्या होता है। Concentrated H two S O four, इसने आधा अधूरा देने की कोशिश की है ताकि बच्चा कंफ्यूज हो जाए। इसकी हाइड्रोलाइसिस, इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, तो देखो इसकी इलेक्ट्रोलाइसिस कैसे होगी, इससे दो आयन मिलेगा आपको, H plus and H S O four negative. तो कहानी यहाँ से शुरू होती है। जो H S O four negative है, दो मॉलिक्यूल, ठीक है, ये H two S two O eight बनाएगा, क्लब कर दिया, दो हाइड्रोजन, दो सल्फर, आठ ऑक्सीजन प्लस टू इलेक्ट्रॉन।
यही बनता है हमारे पास, ठीक है। बाद में ये जो टू इलेक्ट्रॉन है इसको ये H प्लस <clears throat> गेन कर लेता है। मैं यहाँ पे एक मिनट, पहले H प्लस लिखना था मेरे को, तो टू एच प्लस प्लस ये टू इलेक्ट्रॉन ये गेन करके एच टू बनाता है, ठीक है। इसी को आप ऐड कर दोगे तो ये होता है। अब आपको वैसे यहाँ कुछ और हो तो मैं जो होगा पॉजिटिव आयन वही इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, कहानी खत्म हो गई। तो इसमें जब रिएक्शन आप करोगे तो it is two H plus plus two H S O four negative gives you H two plus H two S two O eight. ये इसी की बात कर रहा है। अब ये जो H two S two O eight है इसकी हाइड्रोलाइसिस कर दो, इसमें पानी डाल दो, तो देखो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, एस ओ ओ, ये पेरोक्सी लिंकेज आ गया, ठीक है। अब double bond O O H double bond O double bond O O H double bond O, यही होता है। इसके बाद जब इसकी हाइड्रोलाइसिस करोगे तो यहाँ से बॉन्ड कट जाएगा, एच ओ एच पानी आ गया, एंड सिमिलरली यहाँ से एच ओ एच पानी आ गया। तो ये जो बीच का पार्ट है ये एच टू ओ टू के फॉर्म में निकल गया, ठीक है, और ये बन गया H two S O four, एक मॉलिक्यूल ये बना H two S O four दूसरा मॉलिक्यूल। तो इसी H two S O four को इसने लिखा है H S O four negative दो मोल, और पे वही चीज़ दे दिया, ये H two S O four ही एक तरह से H two S O four है, तो इसका मतलब A must be H two O two. अब एच टू ओ टू के दो स्ट्रक्चर्स होते हैं, या ध्यान रखना, एक होता है एक्वा सॉल्यूशन में जो कि यहाँ पे पूछा है Solid State या एक्वा सॉल्यूशन में, और दूसरा होता है गैस फेज में। तो सॉलिड फेज और एक्वा सॉल्यूशन में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग इसका स्ट्रक्चर जो होता है ना, ओपन बुक स्ट्रक्चर होता है एच टू ओ टू का, ऐसे खुले हुए बुक की तरह इसका स्ट्रक्चर होता है। इसमें क्या होगा, ओ ओ और ये रहा एच और ये रहा एच, इस एंगल को कहते हैं डाईहेड्रल एंगल। ये होता है 90 डिग्री के आसपास, ठीक है, जब ये सॉलिड में हो या एक्वस में हो, ठीक है। एक्वस को तो इग्नोर कर दो आप, ठीक है ना, एक्वस में तो ज़्यादातर वाटर का ही रोल आ जाता है सॉलिड फेज़ में। दूसरा चीज़, अगर ये गैस में होगा तो ये जो डाईहेड्रल एंगल है ये 111 डिग्री के आसपास पहुंच जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि कभी हो सकता है गैस फेज़ का पूछ दे, तो सेम चीज़ होगा, everything is same, now the angle is one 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 degree के आसपास हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि इसने सॉलिड फेज़ का पूछा हुआ है। Now heading for the next, कह रहा है the correct order of boiling point of hydride of group sixteen element is. तो देखो कोई भी जैसे जैसे मास बढ़ता है ना, ऑलवेज ये ध्यान रखना, मेल्टिंग पॉइंट जो होता है, अगर मोलर मास हाई होगा तो मेल्टिंग पॉइंट हाई होगा, यही रूल होता है। लेकिन अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ जाए तो एक्सेप्शन आता है। तो ये सारे ग्रुप सिक्सटीन के हैं, जैसे ग्रुप सिक्सटीन में फिफ्टीन और सिक्सटीन दो जगह पे एक्सेप्शन आता है, दोनों बता देता हूँ आपको। फिफ्टीन में एलिमेंट है N P A S S B bismuth, इनका हाइड्राइड ले लो, कौन कौन होगा, N H three, P H three, A S H three, S B H three and B I H three. तो यहाँ से यहाँ तक ये मेल्टिंग पॉइंट बढ़ना चाहिए बिल्कुल, ठीक है, बस यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। ये जो अमोनिया है ये हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करता है, इसलिए जाके सीधा इसके बीच में फॉल करेगा, यहाँ पे फॉल कर जाएगा मिड में, यानी पी एच थ्री से बड़ा ये, उसके बाद एन एच थ्री, उसके बाद ये और इसके बाद ये। लेकिन ग्रुप सिक्सटीन में तो हाइड्रोजन एकदम, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होती है ऑक्सीजन की वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती है, इसीलिए इसमें जब O S S E T E P O इसके जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें ऊपर से नीचे बढ़ना चाहिए, यानी एच टू ओ से ग्रेटर एच टू एस होना चाहिए, एच टू एस से ग्रेटर एच टू एस ई होना चाहिए और एच टू एस ई से ग्रेटर एच टू टी ई होना चाहिए, यहीं तक दिया है, ठीक है ना। और पोलोनियम तो हटा दो, रेडियो एक्टिव है, तो इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण ये सीधा टॉप पे पहुंच जाएगा, यही चीज़ इसमें दे रखा है। तो इसलिए इसमें जो ऑप्शन आ जाएगा एच टू एस से बड़ा ये, उससे बड़ा ये और एच टू ओ टॉप पे पहुंच जाएगा। A option is correct. Now heading for the next, कह रहे कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शन, ये रिएक्शन दे रखा है हमें, A plus alkali B major product, ठीक है। कह रहा है B is an oxo acid of phosphorus with no P H bond. देखो भाई कोई पी एच बॉन्ड नहीं है, तो एक तो H three P O four हो सकता है, अभी मैंने उसका स्ट्रक्चर भी आपको बताया है। दूसरा एक और हो सकता है, ठीक है, P P double bond O O H O H double bond O O H and O H, इसमें भी कोई फॉस्फोरस और हाइड्रोजन का डायरेक्ट बॉन्डिंग नहीं है, ठीक है। अब देखो वाइट फास्फोरस ये तो बहुत फेमस रिएक्शन है, बहुत ही फेमस। इसमें जब आप एन ए ओ एच ऐड करोगे तो ये बनाएगा N A H two P O two, ठीक है, ये पी ओ टू लिखा हुआ है, N A H two P O D, कभी नहीं भूलना, ये बहुत बार मेंस में पूछा जा चुका है। एन सी आर टी का दिया हुआ reaction plus P H three, P H three के मेथड ऑफ प्रिपरेशन में मिलता है। दूसरा रेड फास्फोरस, इसमें आप एन ए ओ एच ऐड करोगे तो इसका सॉल्ट मिलेगा, ठीक है, इसका अब मैं इतना बड़ा सॉल्ट नहीं बना रहा, इसी का सॉल्ट मिलेगा, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा। वैसे पी टू ओ थ्री, ठीक है, इसमें एन ओ एच मिलाओगे, ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसी का सॉल्ट मिलेगा। तो ऑक्सीडेशन स्टेट आप देख लो इसका क्या है, प्लस थ्री, तो प्लस थ्री वाला एसिड मिलेगा, यानी H three P O three, इसी का सॉल्ट बनाना होगा तुम्हें अल्कली के साथ। यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है फॉस्फोरस का, ठीक है, ये खुद H three P O three ही दे दिया, ठीक है। तो H three P O three में तो आपको पता ही है फॉस्फोरस हाइड्रोजन का बॉन्ड है, अभी मैंने ऊपर structure S S three P O two, S three P O three, S three P O four सबका बना रखा है, तो इसीलिए इस केस में B option correct. Now next है polar stratospheric clouds facilitates the formation of, ये फेमस है, ठीक है, डायरेक्ट ये, ठीक है ना, C L O and N O two ये फॉर्म होता है, ठीक है। बाद में इसी के हाइड्रोलाइसिस भी ये करा सकता है, it can undergoes hydrolysis, H O H लग सकता है, एच ओ एच जो कि बहुत फेमस रिएक्शन होता है, ये एच एन ओ थ्री बना देता है, ये एच ओ सी एल बना देता है, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं मैट्रिक्स मैच है, ओके, कौन क्या फॉर्म करेगा। तो ये पूरा का पूरा सिलिकॉन्स का पार्ट है, ठीक है। तो सिलिकॉन्स के पार्ट में एक बार आते हैं हम लोग। देखो इसमें स-, अ, इसको कहेंगे हम साइलेन। जैसे कार्बन और सिलिकॉन एक ही फैमिली के हैं, कार्बन के फैमिली को हम एल्केन कहते हैं, तो वैसे इसको साइलेन। तो ये साइलेन के साथ मैच हो गया, राइट। और ये जितने भी हैं जिस पे सिलिकॉन पे ओ एच लगा हुआ है, ये सारे सिलिकॉन्स फैमिली हैं। अब ये देखो ये कैसे बनता है, पहले जैसे इसका एग्जांपल मैं ले रहा हूँ डी वाले का, इस पे तीन मिथाइल है, इसका जो ओ एच है और एक और इसी का मॉलिक्यूल लेते हैं, ये ओ एच आ गया, यहाँ से वाटर निकलेगा, वाटर निकलते ही ये ऑक्सीजन के थ्रू कनेक्ट हो जाएगा। ये ऑक्सीजन जो बीच का है ये इसके साथ कनेक्टेड है, पानी निकल गया तो अब ये सीधे इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। ये हुआ सिलिकॉन का डायमरिक यूनिट, ठीक है। तो ये डायमरिक बनाएगा इसलिए डायमरिक के साथ मैच हो जाएगा। ऐसे ही ये इसको आप ले लो तो इसका देखो स्ट्रक्चर कैसा होगा, ऐसा ही दो सी एच थ्री लगे हुए हैं, यहाँ पे एक ओ एच है, यहाँ पे एक ओ एच है, फिर ये ऐसा ही है C H three C H three, यहाँ पे एक ओ एच है, यहाँ पे एक ओ एच है, ये हट गया, ये पीछे वाले यूनिट से हटेगा, फिर ये आगे वाले यूनिट से हट-, हटेगा, इस तरह से एक चेन बन जाएगी इसमें ऑक्सीजन के through, S I O S I O S I O S I so on. तो इसको हम कहते हैं चेन सिलिक सिलिकॉन्स। और जब तीन ओ एच होंगे तो इसका मतलब एक ओ एच इधर भी आ गया तो इधर भी एक चेन चल जाएगी, तो दो तो जैसे चली रही, इधर भी ओ एच होगा तो एक और यूनिट इधर के साथ ये जुड़ेगा और इस ढंग से इधर भी चेन चल जाएगी। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं टू डी सिलिकॉन्स। तो ये इसका मैच हो गया। और इसको सिलिकॉन्स क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका फॉर्मूला आप देखोगे ना तो ये कीटोन से मैच करता है, जैसे कार्बन का कीटोन होता है वैसे सिलिकॉन का सिलिकॉन्स होता है, उससे मैच करता है, इसीलिए इनको सिलिकॉन्स कहते हैं। और सिलिकॉन इसी से बनते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। तो इस वाले में भी आया है। नेक्स्ट आते हैं, कह रहा है heating white phosphorus with concentrated N A O H solutions gives mainly, ठीक है, क्या देता है ये तो अभी मैंने बता दिया था वाइट फॉस्फोरस को, अभी बताया भी था कि एन सी ई आर टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें भी दिया हुआ है, बहुत बार मेंस में पूछा है। ये N A H two P O two बनाएगा with the release of P H three, direct पूछ दिया है, ये रहा डी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। Okay, now next question, which gas produced by treating an aqueous solution of ammonium chloride with sodium nitrite. भाई ये तो देख के ही पता चल गया नाइट्रोजन का मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। कैसे मैं बताता हूँ, एन एच फोर सी एल आप ले लो और इसको एन ए एन ओ टू से ट्रीट कर दो, नाइट्राइट कह रहा है, तो इन दोनों के रिएक्शन से, ये एन एच फोर सी एल है, इन दोनों के रिएक्शन से बनेगा N H four N O two plus N A C L.
ठीक है। और ये जो है इसको हीट करने पे N two plus two H two O में टूट जाता है, तो इसीलिए नाइट्रोजन का मेथड ऑफ प्रिपरेशन होता है। तो ये डायरेक्ट उसी पे आ गया, N H four N O two, इसकी हीटिंग से एन टू बनेगा, तो इसलिए बी ऑप्शन आ जाएगा। तो इस वीडियो में यहीं पे रोक, रोक रहा हूँ। इसके बाद जो थर्टीन से लेके ट्वेंटी वन तक का है क्वेश्चंस, टोटल इक्कीस क्वेश्चन है, उसको मैं दूसरे वीडियो में कवर करूँगा। Thanks for watching.